नमस्कार दोस्तों मैं सुजीत कुमार सिंग एडवान्स एक्सल ट्रेडिंग से आपका स्वाधत करता हूं हमारे इस यूटूब विडियो टिक्टोरियल में दोस्तों आज हम सीखने जा रहे हैं कि यूजर फॉर्म के अंदर हम जब कोई मैसेज टाइप करते हैं ति क्या ओव मैसेज अपर केस में कनवर्ट हो सकता है जैसे कि मेरे पास एक यूजर फॉर्म है और मैं जब इसको ओपन करता हूं तो यहां मैं वन लिखा तो वन से रेटेट जो है पूरी इंफॉर्मेशन से यहां पर आ जाती है और जैसे मैं यहां पर एडिट पर क्लिक करता हूं मैं यहां चेंज कर सेखता हूं यह चीजी में बढ़ाई थी इसे रेटेट इंफरमेशन हमने आपको लास क्लास में भी दिया था अब हम बात करने जा रहे हैं कि क्या हम जब यह कुई यूजर फर्म ये मैसे बॉक्स में टाइप करें तो ओटमेंटिकली हमारा अप्रकेस में कनवर्ट हो जाए कैसे करेंगी इसके लिए इस ले मुझे कर सकते हैं यहां किसी और यूजर फर्म पर भी कर सकते हैं चलिए एक user form में हम यहां माल लेजिए एक text box लेते हैं और text box में हम यहां पर name देते हैं जैसे मैं इस text box में कुछ type करो तो वो automatically अपर में चला जाए कैसे करेंगे मैं इस पर double click करूँगा और यहां पर change पर आऊंगा और simple लिखना है me.textbox1.value is equal to u case और इसमें लेना है me.textbox1.value simple से अब मैं अपने text box को open करता हूँ अब मैं यहां पर p लिखूँगा p लिख देख रहा है आप में हाँ पर मैं small में लिख रहा हूँ और automatically ओ अपर में गन्वार्ट हो जा रहा है क्या इस तरह के features हम Excel seat पर भी कर सकते हैं जी हाँ हम Excel seat पर भी ऐसा कर सकते हैं कि माने जे कोई seat है और मैं यहां पर name हो गया और मैं यहां पर मचाता हूँ कि मैं name अगर पूजा लिखूँ तो मैं small में लिखूँ और enterprise करते ही automatically ओप caps में चला जाए यह चीज़ें भी किया जा सकता है वो भी event macro programming की मदद से लेकिन इस details को हम अगडी classes की video में discuss करेंगे इसी तरह आप इने चैनल पर बनेड हैं ऐसी informations पाते रहें और साथ में हमारे चैनल को subscribe भी कर लें ताकि notifications आपको आते रहें हमारी recorded pen drive को भी पर change कर सकते हैं या फिर हमारे साथ live classes को भी join कर सकते हैं वीडियो चलागा तो like जरू कीजेगा अपने friends को share कीजेगा